रायल चेलेंजस बंगलूरू ने गुजरा टाइटन को हराया पॉइंट स्टेबल में तहलका मचाया जी हाँ गाईज रायल चेलेंजस बंगलूरू ने गुजरा टाइटन को बहुत बुरी तरह से हराया पॉइंट स्टेबल में अपने टीम को तीन पायदान उपर खिसकाया अगर गाईज हम हर टीमों की पॉइंट स्टेबल में पोजीशन की बात करें तो नमबर वन पे है राजस्थान रायल्स जिन्होंने अब तक 10 मैच खेले हैं जिसमें इन्होंने 8 मैचों में जीत हसिल की है तो वहीं 2 मैचों में हार का सामना करना पड़ा है इनको फिर भी 16 में हार का सामना करना पड़ा है इनको फिर भी 14 पॉइंट के साथ नमबर 2 के पोजीशन पे हैं क्योंकि इनका नेटरान रेट प्लस 1.098 है अब नमबर 3 के पोजीशन पे है लकनाव सुपर जाएं जिन्होंने अब तक 10 मैच खेले हैं जिसमें इन्होंने 6 मैचों में जीत ह हासिल की है तो वही चार मैचों में हार का सामना करना पड़ा है इनको फिर भी 12 पॉइंट के साथ नमबर 3 के पोजीशन पे हैं क्योंकि इनका नेटरान रेट प्लस 0.094 है तो वही नमबर 4 के पोजीशन पे हैं सराइजरस हैदराबाद जिन्होंने अब तक 10 मैच खेले हैं अब नमबर 5 के पोजीशन पे हैं चन्नाई सूपर किंग जिन्होंने अब तक 10 मैच खेले हैं जिसमें इन्होंने 5 मैचों में जीत हासिल की है तो वही 5 मैचों में हार का सामना करना पड़ा है इनको फिर भी 10 पॉइंट के साथ नमबर 5 के पोजीशन पे हैं क्योंकि इनका नमबर 6 के पोजीशन पे हैं दिल्ली कैपिटल्स जिन्होंने अब तक 11 मैच खेले हैं जिसमें इन्होंने 5 मैचों में जीत हासिल की हैं तो वही 6 मैचों में हार का सामना करना पड़ा है इनको फिर भी 10 पॉइंट के साथ नमबर 6 के पोजीशन पे हैं क्योंकि इनका नेट अब नमबर 7 पर पहुच गई है जायल चेलेंजरस बंगलूरू जिन्होंने अब तक 11 मैच खेले हैं जिसमें इन्होंने चार मैचों में जीत हासिल की है तो वहीं 7 मैचों में हार का सामना करना पड़ा है इनको फिर भी 8 पॉइंट के साथ नमबर 7 के पोजिशन पे हैं क्यों फिर भी 8 पॉइंट के साथ नमबर 8 के पोजिशन पे हैं क्योंकि इनका नेट रन रेट माइनस 0.062 है अब नमबर 9 के पोजिशन पे हैं गुजरात टाइटन जिन्होंने अब तक 11 मैच खेले हैं जिसमें इन्होंने चार मैचों में जीत हासिल की है तो वहीं 7 मैचों में हा 12 मैच खेले हैं जिसमें इन्होंने केवल 3 मैचों में जीत हासिल की है तो वहीं 8 मैचों में बुरी तरह से हार कर 6 पॉइंट के साथ नमबर 10 के पोजिशन पे हैं तो गाईज इस प्रकार से हैं पॉइंट स्टेबल में हर टीमों की पोजिशन